हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं मोहित कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel tech msmohit। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे नॉर्मली fingerprint lock से। कई बार ऐसा होता है कि आपके आसपास या दोस्त यार या फैमिली में बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनसे आप अपने लॉक को छिपा के रखते हैं कि उन्हें पता न चले, ताकि वो आपकी मोबाइल अनलॉक न कर पाएँ। लेकिन कई बार ऐसे सिचुएशन आते हैं जैसे आप सो गए, आप सो गए तो सोने के बाद एक सोया हुआ इंसान और एक मरा हुआ इंसान लगभग बराबर होता है। तो नॉर्मली ढंग से कोई भी आपका fingerprint आपके मोबाइल पे लगा के इजीली ढंग से मोबाइल को ओपन कर सकता है और उसे जो भी अगर यूज करने लायक हो, अगर fingerprint से आपके अंदर जितने भी आप लॉक लगाए fingerprint से, आप सोए रहेंगे वो सारा लॉक खोल लेगा आपका। तो मैंने इस पे बहुत पहले वीडियो बनाया था, जब 2021 मैंने चैनल शुरू किया था तब मैंने उस पर वीडियो बनाया था। लेकिन उस पर मैंने ये बताया था कि आप अपने मोबाइल को किस तरह से लॉक कर सकते हैं कि आप मोबाइल को जहां रखेंगे, जिस सरफेस पे रखे होंगे, टेबल पे या कहीं भी, वहां से अगर उस मोबाइल को कोई भी टच करता है, इसका मतलब मोबाइल आपको हिलती डुलती है इधर उधर कहीं भी है, तो उसमें एक अलार्म बजने लगेगा जिससे कि आप जग जाएंगे। वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे दो तीन पॉइंट बताऊंगा जिससे कि आप इजीली ढंग से अपने मोबाइल को सेव कर सकते हैं। आप सोए रहेंगे तो भी आपका मोबाइल कोई भी नहीं यूज कर पाएगा, ना ही आपका fingerprint लगा पाएगा, तो वहां कोई काम ही नहीं करेगा fingerprint आपका। तो आप सबसे पहली बात का ध्यान रखिए कि जब भी आप मोबाइल में लॉक लगाते हैं तो तीन चार तरह के लॉक मिलते हैं। एक पैटर्न लॉक होता है जो इस तरह स्क्रीन पर कुछ भी आप डिजाइन बनाते हैं वो लॉक होता है। एक होता है पिन होता है, पिन में आपको चार अंक का या छह अंक का कोई भी एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना होता है। और एक नॉर्मली जो होता है तीसरा, वो पासवर्ड बोलते हैं, और उसके बाद पासवर्ड में आप नंबर अंक कुछ भी डाल सकते हैं। और उसी तरह से हम अगर एक अगले की बात करें तो किसी किसी मोबाइल में होता है वो न्यूमेरिक पासवर्ड बोलते हैं, तो उसमें आप अंक और अल्फाबेट और स्पेशल कैरेक्टर सब कुछ डाल सकते हैं। तो आप हो सके तो अपने मोबाइल में कभी भी पैटर्न ड्रा मत करिए, क्योंकि स्क्रीन पे बार बार वो पैटर्न ड्रा करते करते एक तरह से उस पर सिंबल सा बन जाता है कि इस पर क्या इस तरह स्क्रैच किया हुआ है, लेकिन उसमें पॉइंट नहीं पता होता, फिर भी लोग अंदाज से कुछ अंदाज आपका मिला लेते हैं तो वो खोल सकते हैं इजीली ढंग से। तो हो सके तो आप लोग पिन या पासवर्ड को इंटर किया करिए अपने किसी भी लॉक पे लगाने के लिए। अब बात कर लेते हैं कि आप अगर सोए रहेंगे तो कैसे आप इससे बच सकते हैं कि आपका कोई fingerprint ना लगा पाए। तो सबसे पहले आप इस बात का ध्यान रखिएगा, लेकिन ये बहुत कम मोबाइल में मिलता है, एक लॉकडाउन का ऑप्शन आता है। वो लॉकडाउन नहीं जो कोरोना के समय लगा था। आप सेटिंग में जाएंगे तो वहाँ लॉकडाउन सर्च करिएगा, वहाँ अगर वो ऑप्शन आपके मोबाइल में होगा तो मिल जाएगा। तो अगर आप उसे ऑन कर देते हैं तो आपका अगर जहां भी fingerprint हो वो fingerprint काम नहीं करता है। फिर आपको नॉर्मल जो भी आप पिन या पैटर्न पासवर्ड डाले हैं उसे डालेंगे तभी वो ओपन होगा, वरना आपकी फिंगर काम नहीं करेगी।
और अगले की बात करें तो कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे ऐसे थर्ड पार्टी ऐप आते हैं जो कि आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड करना पड़ेगा, उसे एक्टिवेट कर देंगे तो फिर fingerprint आपकी काम नहीं करेगी। तो मैं थर्ड पार्टी ऐप के बारे में तो नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत रिक्सी होते हैं। अब अगले पॉइंट की बात करें, आपको जब भी लगता है कि आप मोबाइल को रख के सोने जा रहे हैं और आपको शक है कि कोई ना कोई मेरी मोबाइल यूज कर लेगा, तो उसका एक सिंपल सा तरीका है कि आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर दीजिए। जब आप रीस्टार्ट कर देंगे तो, तो उसमें होगा क्या कि फ़ोन रीस्टार्ट जब भी होता है तो आपको पता है वहाँ आपको पैटर्न या पिन डालना पड़ता है, fingerprint काम नहीं करती है। तो एक ऑप्शन ये है कि अपने फ़ोन को सोने से पहले रीस्टार्ट करके रख दीजिए कहीं भी, कोई दिक्कत नहीं, आपका कोई भी fingerprint लगा के मोबाइल नहीं खोल पाएगा। अब दूसरे पॉइंट की बात करें तो सेम उसी तरह है, आपको करना कुछ नहीं है, अपने मोबाइल में जो भी आप पैटर्न है वो आपका मोबाइल है तो पैटर्न आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी आप सोने से पहले उसमें रॉन्ग पासवर्ड डाल दीजिए। दो तीन बार के बाद रॉन्ग पासवर्ड डालने के बाद सिंपल सी बात है उसमें fingerprint काम नहीं करता है, फिर आपको करेक्ट पासवर्ड ही डालना पड़ेगा। तो आप इस तरह भी कर सकते हैं कि सोने से पहले अपने मोबाइल में आप रॉन्ग पासवर्ड दो तीन बार डाल दीजिए, वहाँ टाइमिंग स्टार्ट हो जाता है, फिर जब भी आपको मोबाइल ओपन करना होगा आपको करेक्ट पासवर्ड ही डालना पड़ेगा, fingerprint का ऑप्शन ही नहीं आता है। अब अगले की बात करें तो अगले पॉइंट आप ये कर सकते हैं कि आप अपने फोन को स्विच ऑफ कर सकते हैं, लेकिन आप बोलेंगे कि स्विच ऑफ करने से तो मेरी कॉल या कुछ भी बंद हो जाएगी, सब कुछ बंद हो जाएगा, कुछ भी नहीं आ पाएगा कॉल वॉल। तो स्विच ऑफ करके आपको ऑन करना है, ऐसा नहीं कि आप स्विच ऑफ करके रख दीजिए, स्विच ऑफ करके फोन को फिर ऑन कर दीजिए, ऑन ऑन करके रख दीजिए टेबल पर, फिर आराम से ढंग से आप सो जाइए। क्योंकि फोन को स्विच ऑफ करके ऑन करने के बाद भी आप लोग देखे होंगे कभी भी fingerprint काम नहीं करता है, वहां भी आपको जो भी आप पिन पासवर्ड या पैटर्न डाले होंगे वो मांगता ही है, fingerprint काम नहीं करता है। तो ये कुछ छोटे छोटे पॉइंट है, लेकिन ये भी पॉइंट बहुत काम के हैं और मुझे जहां तक लगता है ये सब पॉइंट नॉर्मल लोग के दिमाग में नहीं आते हैं। तो आप इन पॉइंट को, छोटे छोटे पॉइंट को रख के आप इजीली ढंग से अपना fingerprint अपने मोबाइल से हटा सकते हैं और रिलैक्स होकर सो सकते हैं। फिर आपका मोबाइल कोई भी टच कर ले तो भी बिना आपके जगह वो नहीं ओपन कर सकता है।